शाह जी ने यहां मिटिक बुला के होम डिपार्ट्परेंट में ये सब दोनों जो हैं दोनों माफ कर दिया अभ्यांस में रख दिया हैं और जब तक ये आल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट से नेक्स मिटिक नहीं होगी कोई भी लागू नहीं होगे आपकी चिंता हिट एंड रन केस में जो आपकी चिंता थी कि 10 साल की सजा होगी जुर्माना होगा आपकी चिंता नहीं बलकी हमारी चिंता है आप हमारे परिवार का एक सदस्य हैं और मालक है तो चालक है चालक है तो मालक है ये चिंता का संग्यान एमटीसी ने अपनी जिम्मेदारी को समत्ने हुए सई वक्त पर 28 दिसंबर को ही प्रधान मंत्री जी और अमिज शाजी को पत्र लिखकर इसमें क्यार नुक्सान हो सकता है और ये लागू होगा तो क्यार नुक्सान होगा किस तरह देश प्रभावित होगा ये चिंता हमने व्यक्त करा दी थी लेकिन अक्सर देखा जाता है कि सरकार समय पर संग्यान नहीं लेती है वही हुआ जो चिंता हमें थी जो डर था जो भै था वो एक तारीक से दिखने लगा और आपकी चिंता हम दिली में भारत सरकार पर पास लेके आये हैं आज हमें साथ बजे ग्रे मंत्राले ग्रे सचीव भला जी के अध्यक्ष्टा में उच्छतर्य एम टीसी के पदिकारियों से बिटिंग हुई और आपको सूचित करते हुए हमें ये खुशी है कि 106 इन ब्रैकेट 2 में जो 10 साल की सजा है और जुर्माना है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है और हम आपको पूरा अस्वाशन दिलाते हैं कि ये कानून लागू नहीं होने देंगे आपको कोई चिंता करने की जुरत नहीं है जो भी निरने होगा आपकी चिनता हम बार-बार मंत्राले में भारा सरकार के पास लेके आ रहे हैं, लेके आएंगे, आपको एक बार फिर सुचित करना कर रहे हैं कि आपके जो मंशा है कि दस साल की सजा और जुर्माने का कानून अभी लागू नहीं है और हम आपको आस्वाशन दिलाते हैं कि आगे भी हम आप ये कानून लागू नहीं होने देंगे अगर ये कानून लागू होगा तो हमारी डेट बोडी के ऊपर सरकार को चलना पड़ेगा तो ये कानून लागू कर पाएगी हम आपसे अपील करते हैं कि आपकी चिंता जो मंशा थी उसका हल निकल चुका है आपसे अपील करते हैं कि अपने वाहन उपर आईए अपने वाहन बिना कोई डर के चलाइए हम पूरी टीम आपके लिए 24 बटा 7, 365 दिन हाजिर हैं आप से एक पर फिर अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आईए और वहन चलाइए और आपके चिंताएं दूर हुई हैं बहुत बहुत धन्यवाद बाल पलकीर सिंग चेर्मेन कोर कमेटी औल मोटर tutte कांइए डेखी मैं देखिए मैसिज है कि पहले भी हम कहते आये नेधिया के माद्य महीं जो इस्पांटेनियस reaction ती जो कि सप्चेंट का जो भी आंधोलन ओता है वह देश केलिए बहुत खत्रा पेदा करता हैं और हूब ऒभी यह स्लिड हम परिवार का सदश्रे हैं यह कानून का विरोत करते थे उनके साथ में खड़े थे हम कंस्ट्रक्टिव डैलॉग में विश्वाश रखते हैं और कंस्ट्रक्टिव डैलॉग के माद्यम से इसका हल निकला है जो आपको सबस्ट करना जाते हैं यह सरकार की मैं बोल रहा हूं जो सरकार ने अपनी स्टेटमेंट दी है मीडिया में दी है और प्रेस लिस्ट थोड़े ही समय में सब लेग्वेज में आपके पास आ जाएगी उन्हें सबस्टी सबस्ट कर दिया कि 106 दो दस साल की सहया जुर्माना का क सब्सक्राइब करिया है देखिए देखिए सुनिये बात यह यह देखिए देखिए मेरी बात सुनिये वो आज चर्चा का विशे नहीं है आज चर्चा का विशे यह था जो अंगार लगी है उसे कैसे बुजाना है सुनिये मेरी बात उसमें हम नहीं जाना चाते आप अलग आज की डेट में लागू नहीं है और आगे भी लागू नहीं होगा